अनिये उच्छ न्यायले में याचिका दाखिल करके ये बताते हैं कि एडी ने इनको मारा, इनको पीटा, इनके परिवार को धमकी दी और कहा जैसा हम कहते हैं वैसा लिख वरना तेरे परिवार का वो अंजाम करेंगे तु कहीं मू दिखाने लायक नहीं रहेगा ये सारी बातें इसने लिखिया और इतना ही नहीं इस चंदन रेड़ी को इतना पीटा गया, इतना मारा गया, इतना मारा गया कि इसके दोनों कान के पर्दे फट गए दोनों कान के फर्दे फट गए मार मार के प्रतारित करके E.D. का जो हिटलर शाही का गैस चेमबर है मैं कहूंगा वहाँ पर थर्ड डिगरी टॉर्चर इस व्यक्ति को देकर जबरन इससे साइन कराया गया और उसके बाद जब ये व्यक्ति कोर्ट में जाता है तो अपने सारे दुखडे मानी न्यायले के सामने इसने बयान किये कैसे इसका बयान लिया गया E.D. में कैसे इसका बयान लिया गया E.D. के अंदर और ये इस व्यक्ति की डॉक्टरी जाँच है जो डॉक्टरी जाँच की कापी मैं अभी आपको दूँगा ये दोनों डॉक्टरी जाँच ये कहती है कि चंदन रेड़्डी को मार मार के उसके कान के परदे फार दिये गए उसको सुनाई नहीं दे रहा है ये डॉक्टरी की जाँच आपको देता हूँ ऐसे कर रहे ही इडी इंवेस्टिगेशन पहला आदमी चंदन रेड़्डी दूसरा अरुन पिल्लाई अरुन पिल्लाई वो सक्स है जिसकी पत्नी को बेटी को परिवार को धमकाया गया डराया गया इडी ने बयान लिया और बयान लेने के बाद ये सक्स कहता है न्यायाले में लिख कर देता है माननी ये न्यायाले के सामने कहता है मुझसे जबरन जूठा बयान इडी ने लिया मुझसे जबरन जूठा बयान इडी ने लिया अरुन पिल्लाई तीसरा व्यक्ति समीर महंद्रू समीर महंद्रू इसकी पत्नी को बुलाकर गिरिफतार करके रखा गया धमकाया गया डराया गया परिवार को प्रतारित किया गया जूटा और जबरन बयान एडी के द्वारा लिया गया एडी ने जूटा और जबरन बयान समीर महंद्रू से लिया और इसने किसी और के सामने नहीं मानी नियायाले के सामने समीर महंद्रू ने लिख कर दिया कि जद साहब हमसे तो जबरन जूटा बयान लिया गया समीर महंद तीसरा नाम भूसर वेलगावी इस व्यक्ति से भी एडी ने प्रतारित करके जूठा जबरन बयान लिया और इसने किसी और को नहीं जच साफ को जाके आ न्यायधीस महोदे माननी न्यायाले हमारी रख्षा कीजए हमसे एडी ने जूठा जबरन गलत बयान लिया पाच्वा नाम मनास्वनी प्रभुने मनासवनी प्रभु ने इससे भी E.D. ने जबरन जूटा जबरदस्ती का बयान लिया और बाद में इसने भी न्यायाले को लिख के दिया किसी और को नहीं ध्यान दिजेगा मेरी बात को मनी न्यायाले को लिख कर दिया कि न्यायाधीस महोदे जद साहब मुझसे E.D. वालों ने जबरन जूटा जबरदस्ती प्रतारित करके बयान लिया चट्वा नाम रागो रेड़ी ये रागो रेड़ी चट्वा नाम रागो रेड़ी इसने न्यायाले के सामने जाकर कहा कि नया धीस महोदे हमको तो दबाव बनाया जा रहा है राजनीतिक नेताओं के नाम लेने के लिए हम पर दबाव बनाया जा रहा है राजनीतिक नेताओं के नाम लेने के लिए मैं पूछना चाहता हूँ किसके इशारे पर इडी काम कर रही है किसके दबाओ पर ED काम कर रही है किसके डिरेक्शन पर ED काम कर रही है क्योंकि एक बहुत चोकाने वाली बात इनके हाई कोट के पेटिशन में लिखी हुई है चंदन डेड़ी के क्या कह रहे ये कह रहे साब ED के अधिकारियों ने तो मारा पीटा कान के परदे फट गए वहाँ कुछ ऐसे भी लोग थे जिनोंने हमको मारा पीटा जिनको जो ED के ऑफिशियल्स भी नहीं थे ऐसे लोग थे जो ED के अधिकारी नहीं थे उन्होंने भी हमारे साथ मार पीट की कौन से लोग है किस पाटी के गुंडे ED के दफ्तर में जाके लोगों के साथ मार पीट कर रहे है कौन से लोग है जो ED के दफ्तर में जाते हैं पूस्ताच करते हैं मार पीट करते हैं और जबरन बयान लिखवाते हैं इसका खुलासा होना चाहिए माननी हाई कोर्ट के सामने यह याचिका पड़ी है इसके साथ साथ मनीश सिसोधिया जी के पियस रिंकू आप जानते कानून में नियम है किसी को भी बुलाओ नोटिस दो पूछताच करो कैमरे में पूछताच करो और सारी जानकारी आउन पेपर रखो इडी हवाई डिपार्टमेंट हो गया है फोन करता है बुलाता आजा बैठ इतने घंटे जा घर जा फिर आजा बैठ सुबह से सामतर फिर घर जा आप गुंडागर्दी करके धमका के डरा के कान के परदे पाड़ के तेरी बेटी कालेज कैसे जाएगी इस तरह का बयान देके जाच कर रहे हो इस तरह का बयान देके जाच कर रहे हो मैं देश के प्रधान मंत्री से पूछना चाहता हूँ आपने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दिया है बेटियों के नाम पर धमकी दी जाएगी तो कोई आदमी तो अपने प्राण भी दे सकता है तागज पर दसकत करना तो बहुत दूर की बात है लड़ना है तो सामने सामने लड़ो कायरों की तरह बेटी का पत्नी का परिवार का सहारा लेके मत लड़ो सामने सामने लड़ो जो भी लड़ाई करनी है सामने सामने करो और आपको याद होगा देश की पार्लेमेंट में देश की स संसद में मैंने इस सारे विशे सिलसिलेवार करके एक-एक मुद्दा उठाया था ED के सम्मन्द में और कहा था कि पिछले आठ वर्सों में 3000 छापे मारी ED ने की है और मात्र 0.5% दसमलो 5% ED का conviction rate है और ये कहने पर मुझे privilege का notice मिला बहुत अच्छी बात है देश की संसद में अब मुझे ये सारे मामले उठाने का अवशर मिल गया मैं विशेसा अधिकार समित के सामने इन ED के अधिकारियों को बुलाने के लिए आज ही ये सारे कागजात प्रस्तुत करूँगा कि ED के इन सारे अधिकारियों को बुलाया जाए विसेशा अधिकार संसत की विसेशा अधिकार समित के सामने मैंने जो मामला पारलेमेंट में उठाया था उन आरोपों को ये सारे काज़ात 100% मैं तो कहूंगा 100% से ज़्यादा सिद्ध करते हैं कि ED राजनितिक दबाव में जबरन छूटा मा मामला बनाती है, सरकारों को बदनाम करती है, सरकारों के ऊपर जूटे आरोप लगाती है, सराभ घोटाला जैसी कोई चीज, उसका कोई सिर पाउं है ये जिन लोगों के जबरन बयान लेकर ED ने ये सारे मामले बनाये हैं, वो तो न्याया लेके सामने जाकर कह रहे हैं पे दबाव बनाया जा रहा है और जूटे बयान लिये जा रहा है बहुत अच्छा है अब देश की भारत की संसद की पार्लियमेंट की विशेसा अधिकार समीति के सामने जिसने मुझे नोटिस दिया है ये सारे विशे और मामले मैं रखूंगा और इन सारे अधिकारियों को बुलाने के लिए बोलूँगा कि इन सब को बुलाया जाए और पूछा जाए कि हाई कोर्ट से लेके और न्यायालेयों में जो इनके खिलाफ शिकायते की गई है उसके तख, उसकी सच्चाई, उसकी हकिकत क्या है मुझे इतनी बात कहने थी आपका कोई मुद्दा हो, कोई यह सारे आपकारी नीतिक के जो बयान लेकर जूठा मामला एडी खड़ा कर रही है यह उससे संबंदित है यह सारे मामले जो आप लोगों को बताया जाता है घोटाला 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 उस घोटाला